अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे viewers, welcome to CookingWithNazi। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक चैनल पे ही आए, लेकिन मैंने कर दिया है अपने चैनल का नेम चेंज। तो सिंपल एंड क्विक रेसिपीज़ को मैंने कर दिया है रिमूव। अब आप सर्च करेंगे मेरे चैनल को Cooking With Nazi से। तो आज बहुत ही स्पेशल डे है, आप सबको पता होगा कि आज है हैप्पी Father's day. स्पेशली हम बेटियों के लिए बहुत स्पेशल डे है क्योंकि हमारा हमारे फादर के साथ बहुत ही ज़्यादा प्यार होता है। चाहे बाप अमीर हो या गरीब हो, लेकिन वो अपनी बेटियों को शहज़ादियों की तरह पालता है, शहज़ादियों की तरह रखता है। तो अल्लाह ताला हम सब के वालिदैन का साया हमेशा हमारे सर पर कायम और दायम रखे, आमीन सुबह आमीन। तो आज के स्पेशल डे पर मैं बना रही हूँ अपने फादर के लिए special malai cake. Layered special malai cake है ये, बहुत ही मज़े का होता है, बहुत टेस्टी होता है और बहुत ही ईजीली बन जाएगा। तो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले जो हमें चीज़ें चाहिए, एक कप आइसिंग शुगर, मतलब घर में जो नॉर्मल शुगर होती है उसको आपने ग्राइंड कर लेना है तो वो आइसिंग शुगर बन जाएगी। एक कप मैदा, दो अदद अंडे लिए हैं, चार से पाँच drop vanilla essence, one tablespoon butter. Butter की जगह आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, वो आप वन कप यूज़ करेंगे, ऑयल यूज़ करना होगा। And one and half teaspoon baking powder. चलें जी बिस्मिल्लाह जी, रेसिपी को करते हैं शुरू। एक बाउल में ऐड करेंगे बटर और बटर के साथ ही ऐड कर देंगे आइसिंग शुगर और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स। विदाउट बीटर केक का बैटर बनाएंगे, बीटर यूज़ नहीं करेंगे। इस तरह आपके पास अगर कोई स्पून है, अगर आपके पास विस्क भी नहीं है तो आप एक स्पून लेकर उसकी मदद से भी केक का बैटर बना सकते हैं और इजीली बन जाएगा। जी तो मेरे प्यारे व्यूअर्स देखें, मैंने बटर और शुगर को अच्छी तरह से कर लिया है मिक्स और इसमें ऐड कर दिए हैं दो अदद अंडे। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और साथ ही हम इसके ऐड कर देंगे मैदा। मैदे को मैंने छान लिया था और बेकिंग पाउडर को भी मैंने छान लिया था। बेकिंग पाउडर और मैदे को दोनों को हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स कर लेंगे। आहिस्ता आहिस्ता करके आपने मैदे को डालते जाना है अंडे के बैटर में और इसको मिक्स करते जाना है। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे four to five drops vanilla essence. Vanilla essence डालने का मकसद ये होता है कि इससे अंडे की स्मेल नहीं आती केक में से। जी तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कि वनीला एसेंस ऐड करने के बाद मैंने इसको कर लिया है अच्छे से मिक्स। तो हमारा बैटर हो चुका है बिल्कुल परफेक्ट। देखिए कितना अच्छा सा इसका क्रीमी सा टेक्सचर है, ऐसा ही इसका टेक्सचर होना चाहिए, तभी हमारा केक परफेक्ट बनेगा। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, अगर आपके पास केक का सांचा नहीं है तो आपने घबराना बिल्कुल नहीं है। आपने हॉट पॉट का स्टील का जो उसके अंदर बाउल होता है उसको लेना है निकाल, उसके अंदर बटर पेपर लगाना है और उसको ऑयल से ग्रीस करके बैटर को उसके अंदर डाल देना है और उसको करना है थोड़ा सा टैप टैप ताकि ऊपर ये जो बबल्स नज़र आ रहे हैं ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएं।
जब आप केक का ये बैटर तैयार कर रहे होंगे तभी आपने प्रेशर को प्री हीट कर लेना है हाई फ्लेम पर। उसके बाद आपने सांचे को रख देना है प्रेशर में और नीचे कोई नमक चीनी कुछ नहीं रखना, बस एक स्टील की या सिल्वर की कोई प्लेट या कटोरी रख दें और इसको 30 से 25 मिनट तक आपने बेक्ड होने देना है। एक हमने वनीला केक की लेयर लगा लेनी है जो अभी हमने बेक्ड होने के लिए रखा है और एक हमने लगानी है रेड। रेड या कोई भी कलर अगर आपके पास फूड लिक्विड कलर हो या पाउडर कलर हो तो आप बिल्कुल सेम वैसे ही बैटर बनाकर जैसे मैंने आपको अभी बताया है वो कलर उसके अंदर ऐड करके तो आप इसको कलर दे दें। इस बैटर का कितना मज़े का कलर लग रहा है, पिंकिश पिंकिश लग रहा है और ये जब केक बनेगा तब भी इसका टी पिंक सा कलर होगा। इस बैटर को भी हम 30 से 25 मिनट तक बेक कर लेंगे। केक बेक हो चुका है कि नहीं हम चेक करते हैं। टूथपिक को मैंने केक के अंदर थोड़ा सा डिप किया है, टूथपिक बिल्कुल साफ़ है तो मतलब केक हमारा बेक हो चुका है। अच्छा जी, तो केक को मैंने लिया है निकाल और इस तरह से इसकी पतली सी लेयर होनी चाहिए। तो अब हम केक को शुगर सीरम लगा देते हैं। जो आइसिंग शुगर मेरे पास बची थी उसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और वो बन गया है शुगर सीरम। तो हम केक की दोनों साइड्स पर शुगर सीरम लगा देंगे ताकि केक और सॉफ्ट हो जाए। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि जिसके अंदर हमने रेड कलर डाला था जिस बैटर के अंदर, वो भी हो चुका है रेडी। उसको भी हम बिल्कुल वैसे ही चेक कर लेंगे। तो टी पिंक लेयर भी हमारी हो चुकी है रेडी। तो हम आहिस्ता से बटर पेपर इससे रिमूव कर लेंगे क्योंकि ये अभी बहुत गर्म है, बहुत सॉफ्ट है, तो हम आहिस्ता से करके बटर पेपर रिमूव कर लेंगे। जी तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, हो चुके हैं दोनों लेयर रेडी। तो अब हम इसकी करेंगे फ्रॉस्टिंग, केक को डेकोरेट करते हैं। Malai cake की जो हमने क्रीम तैयार करनी है उसके लिए मैंने लिया है एक बाउल और उसके अंदर ऐड की है मैंने बर्फ़ और एक स्टील का पैन लिया है, सिल्वर स्टील का कोई भी आप पैन ले लें। और जो बीटर लिया है उस बीटर को और इस स्टील, अ, और सिल्वर के पैन को मैंने दोनों को एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। साथ मैंने ली है 2 टेबल स्पून शुगर, एक पैकेट लेंगे फ्रेश क्रीम और उसको ऐड करेंगे पैन में और इसको अच्छी तरह से हम बीट कर लेंगे। अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप ब्लेंडर की मदद से भी इसको ब्लेंड कर सकते हैं। तकरीबन हमने इसको 10 से 15 मिनट तक हमने इसको बीट करना है और बीट करते करते साथ ही हमने इसमें ऐड करनी है शुगर और साथ ही हमने इसमें थोड़ा सा बटर भी ऐड करना है। तो क्रीम हमारी हो चुकी है रेडी। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, हमें चाहिए बहुत बारीक सी लेयर्स। तो सबसे पहले हम दोनों केक की सेंटर से हम इनको काट लेंगे, उनकी 2 लेयर कर लेंगे। क्रीम में अगर आपको पसंद हो तो आप चॉकलेट ऐड कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद तो आप ना ऐड करें, लेकिन मुझे पसंद है तो इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अब हम लेंगे एक ग्लास, उसके ऊपर रखी है मैंने एक प्लेट और उसके ऊपर रखेंगे एक बटर पेपर और केक हमारा बटर पेपर के साथ अच्छे से चिपक जाए और थोड़ा हिले ना, तो इसके ऊपर थोड़ी सी मैंने क्रीम लगाई है। और अब हम अपनी केक की लेयर्स को इसके ऊपर लगाएंगे और केक को डेकोरेट करेंगे।
इस तरह से हमने केक की लेयर्स को लेते जाना है और उसको सेट करते जाना है क्रीम लगाकर। जब हम केक की तमाम लेयर्स को सेट कर लेंगे तो हमने केक को एक प्लेट में रख लेना है। इस तरह से हमने सारी क्रीम को इसके ऊपर फैलाकर इसको सेट कर लेना है। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि हमारा मज़ेदार सा Malai layered cake रेडी हो चुका है। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही मज़ेदार होता है। इसको चिल्ड करके ठंडा करके खाइएगा। अगर आपको पसंद हो तो आप चॉकलेट को क्रश करके इसके ऊपर लगा सकते हैं या बिस्किट को क्रश करके इसके ऊपर लगा सकते हैं। मैंने इसके ऊपर बिस्किट को क्रश करके लगाया है, चॉकलेट चिप मैंने बिस्किट लिया और उसको क्रश करके इसके ऊपर लगा लिया। तो बहुत ही मज़े का, बहुत ही टेस्टी फ्लेवर होगा इसका। जी तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को like, subscribe and press bell icon for more tasty, yummy and easy recipes. दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली यमी सी और टेस्टी सी रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।